हाई एब्रिवन एकबर फेश से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना यूटूब चैनल आरके इस्टडी पे मैं हुरेविंद्र कुमार गैज पॉलल टेकनिक 2rd semester CS&IT के जितने भी उड्हें है उनका गैज लेसं no.2 इस्टार हुआ है C programming का जो आपका C programming का subject है उसका आज दूसरा lesson इस्टार है और दूसरा lesson का पहला दिन है और जो दूसरा lesson है आपका उसका जो नाम है आपका प्रोग्राम structure अब गैज इसमें हम लोग प्रोग्राम structure के बारे में समझेंगी कि क्या होता है structure प्रोग्राम C यानि कहने का मतलब है कि C programming हम लोग किस तरह से बनाएंगे basic to advance यानि कह सकते हैं यहाँ पे हम लोग C program का structure के साथ साथ उनकी जो basic है किस तरह से बनते हैं किस तरह से हम लोग program करते हैं अब ये शुरुवात करने वाले हैं क्योंकि आपने first lesson में कुछ diagram पढ़े थे कि किस तरह से हम लोग C programming में use करते हैं ये सारे diagram अब हम लोग बात करते हैं programming की तो lesson number 2 से start करेंगे ठीक है जिसमें हम लोग program की structure को ही यानि structure का कहने का मतलब यहाँ पर उसकी जो धाचा है किस तरह से बनेगी क्या होगा ये सारी discuss हम लोग इस class में करेंगे तो video में लाज तक बने रहिएगा और जितने लोग यहाँ पर जूड़े हैं सभी लोग sessions को एक बर share कर देंगे और चलिए आज की class को start करते हैं और कुछ topic भी बताते चलेंगे आप सभी को उससे पहले यदि channel पे ने हो तो channel को subscribe जरूर कर लिजेगा आज की class में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं सबसे पहले तो हम लोग पढ़ेंगे basic structure of sleep programming यानि कहने का मतलब है कि जो हमारा sleep programming है उसकी basic कहां से concept होगी clear यानि basic चीज में क्या-क्या involved हैं उन सारी चीजों को discuss करेंगे फिर हम लोग उसके अंतरगत में हम लोग को 6 चीजे discuss करने हैं पहला तो कि हमारा documentations यानि हमारा एक documentation section होता है जिसके बारे में हम लोग को define करना होता है कोई भी program बनाने से पहले कि इसमें हम लोग क्या-क्या चीजे involve करेंगे दूसरा हमारा है preprocessor statement जिसमें हम लोग किस तरह के link को किस मतब link के section को वहाँ पे add करेंगे दूसरी बात हो गई अब हम लोग तीसरी बात करेंगे जहाँ पे हमारा आ जाएगा क्या definition section जिसमें हम लोग define करेंगे c programming का कि हम लोग कौन सी यहाँ पे जो भी programming है उसमें define यानि यहाँ पे clear करना होता है कि हम लोग कौन सी program या किस purpose के लिए program को बना रहे हैं क्या इसमें हम लोग को ये सारी चीचे define करना होता है इसमें जैसे कि आधि आप कभी भी simple भासा में अगर definitions की बात करें जो यहाँ पर definitions section है आप अगर हिंदी भासा में समझे तो आप सभी को definition का मतलब होता है कि कोई चीज आपको दे दिया question उसका earth लिखना answer परिभासा जिसको बोल सकते हैं तो उसी प्रकार से C programming में हम लोग इसको परिभासित करते हैं जिसको हम लोग यहाँ पर definition section के नाम से जानते हैं चौथा है आपका global decreations section अब यह क्या होता है यह देखे C programming में वैसे तो basically आगे जो भी प्रोग्राम पढ़ेंगे उसमें आपके बहुत ही important है global लेकिन अगर अभी कि हम बात करें आपका global decreations की यानि इसमें declare करना होता है आप सभी को कि जो हमारा प्रोग्राम में जो भी हम लोग variables दिए हैं कोई भी variables हो सकते हैं जरूरी नहीं है तो हमारे जो variables होते हैं function के यह variables जो होते हैं वो दोनों जहां involve कर सकते हैं एक तो अंदर भी एक बाहर भी लेकिन एक इसके बिफरीत होता है एक local variable होता है जिसकी existing fix होती है कि यह यहीं पे include होगा लेकिन global variable जो है वो दोनों जहां include होती है इसकी भी fix है बट यह दोनों जहां involve हो सकता है तो यह प्रोग्राम में involve होते हैं पाच्वा है हमारा main function section अब यह main function section क्या होते हैं हम लोग कोई भी जैसे की program बनाते हैं तो हमारा वहां पर एक function लगाते है main function जिसमें हम लोग को declare करना होता है कि यहां पे कौन सा यहां मतलब कौन सा यहां पे variables देने है ठीक है तो यह declaration पार्ट होता है इसको हम लोग जब प्रोग्राम करेंगे तो समझ में आ जाएगा आप सभी को ठीक है तो यहां पर डाकुमेंटेशन के बारे में आपने समझ लिया प्री प्रोसेशन समझी लिया डिफाइन सेक्षन ग्लोबल डिकेशन ने बताई कि इसमें दो चीज़े होती है तो लोकल एक ग्लोबल आगे धीरे-धीरे करके आप पढ़ेंगे तो समझेए बिल्कुल टेंशन लेने की जरूत नहीं है यह दम हुआ हो जाएगा आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है सी प्रोग्राम में यह आप कुछ भी नहीं जानते हैं तो को करते हैं कि इनमें कौन सा फंक्शन हमने लगाए थे जैसे में फंक्शन के बाद यूजर डिफाइन फंक्शन होता है जैसे कि आप एक यूजर है तो आप वहां पर डिफाइन करेंगे ठीक है कि कौन सा यहां पर फंक्शन को लगाना है या कौन सा नहीं लगाना है तो यह स पढ़ेंगे बेसिक structure of C programming सबसे पहले समझते हैं कि है तो हमने आप सबी को तो point बताई दिया कि क्या-क्या पढ़ने है छी प्रोग्रामिंग मूल सनचना इसको हिंदी में और इंगलिज में बोलेंगे basic structure of C programming ठीक है यानि यह आपका topic है जो आपका structure programming है chapter का नाम और जो आपका पहला topic है वही है structure of C program तो हम लोग basic चीजे पढ़ेंगे इसमें ठीक है क्योंकि आप अभी आपको program के बारे में कुछ भी नहीं पता ठीक है एकदम C से चल रहे हैं इसलिए आपको कुछ भी नहीं पता यह समझ के चलेंगे कोई आगे पढ़ लिया हुगा तो कोई दिक्कत नहीं लेकिन दिख कि इसी को कुछ भी नहीं पता तो यहां से start कर सकता है क्योंकि आज first day है हैं तो सबसे पहले हमने बात किया की यहां पर हमारे चे चीजे हैं ठीक है डाकूमेंटेशन जिसको हम लोग डाकूमेंटेशन सेक्शन भी बोलते हैं दूसरा ो प Bronze से बात किया और यह त्हों यहां पर प्रमारा to किया सफ़ांचन की नाम से नाम से जानते करके हम लोग यहां पर डिफाइन करेंगे और समझेंगे कि होते क्या है यह कैसे यूज होते हैं यहां पर यह बेसिक इस्ट्रक्चर आप सी प्रोग्राइमिंग में दिया क्यों है तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसका डाकुमेंटेशन्स सेक्संस की तो चलिए फटा सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए प्रोग्राम डाकुमेंट्स सेक्संद में कामेंट लिखता क्या करता है जब हमकोई program को describe करते हैं जब हमकोई program को लिखते हैं डिस्क्राइब करते हैं तो program documentation section जो होता है ओ comment को क्या करता है लिखता है ठीक है अब यहां पर देखिए comment line जो है ignore कर देता है उसे screen में print नहीं करता है दनी कहने का मतलब है कि जब आप कभी भी see programming करेंगे ठीक है तो आपके जो comment होंगे ठीक है जो आपके comment होंगे ओआपको क्या करेगा आपके screen पे जो है so नहीं करेगा —अब कैसे करेगा उसको आपको example में दिखाएंगे तब आपको clear हो जाएगा comment सिर्फ उस program को describe करते हैं या करने में काम आता है जो की program comment के अंदर उस प्रोग्राम का नाम है ठीक है अनदर नाम यहां बोला गया है उसके नाम जो उस program को बना रहा है और दूसरी जनकारी जैसे program को date, उदेश चे आधी यह सब कुछ document सेक्शन के अंदर लिखा जाता है अब यहां पर एक बात समझेगा, यहां पर कह रहा है कि program को describe करने के लिए program document सेक्शन में comment लिखता है और comment को compiler ignore कर देता है और उसे skin पर print नहीं करता है इसका कहने का मतलब है कि जब भी हम लोग कोई भी documentation sections को लिखते हैं, तो उसको जब program में लिखते हैं, तो hatch लगा कर लिखते हैं, ठीक है, जिससे comment क्या होता है, जो comment होते हैं, वो compiler जब करते हैं, यानि जब हम लोग program को run करते हैं, तब हमारा compiler होता है, वो क्या कर देता है, इस इसको इग्नोर कर देता है और इसकी इन पर हम लोग को नहीं दीखता तो कैसे नहीं दीखता चले एक्जामपल से समझते हैं अब एक्जामपल से यहां पर समझेंगे सबसे पहले यहां पर स्लेश लगाकर इस्टार फाइल नेम लिखा है हेलो डाट सी अनेदर नेम दिया है जीतू साहू आप भी अपना नाम दे सकते हैं डेट दे दिया गया है और यहां पर डिस्क्रिप्शन में लिखा गया है अब प्रोग्राम टू फाइंड और इवेन नंबर इसके बाद फिर इसको भी स्टार लगा के स्लेश से क्लोज कर दि निया है ठाइं यह पहले यदी पहले लिखा रहेगा या मतर्य PS दि व्हुता है यह बाद में लिखा हो सकता था लेकिन हें अगर हम लोग करें तो यह पर लिखा रहेगा इसके बाद फिर प्रोग्राम इससे नीचे चालूर रहेगा इसलिए ऒर आह最近 कुए तो जादे कुछ यहां पर समझना नहीं है जो डाकुमेंटेशन सेक्षन जो है इसके बारे में जादे कुछ समझना नहीं है बस एक चीज़े जान लिजे कि प्रोग्राम को डिस्क्राइब जब भी हम लोग करते हैं या प्रोग्राम को जब भी हम लोग लिखते हैं तो जो प प्रिंट नहीं करता है उसके अलामा जो भी हमने लिखे हैं वो प्रिंट करेगा तो यह बात हैं पिश्येंगे बाकी बाती यह यहां ही काम करेगा आपको आगें भी काम करेगा याद रूख हैं Cumant को भी बी नहीं करेगा ठीक हैं यहां पर compiler अभी compiler पढ़ रहे हैं जब आगे और जाएंगे तो compiler यहां से समाथ हो जाता है अगला जो है हमारा दूसरा हमने बताया थे pre-procedural statement या बोल सकते हैं इसको link section अब देखिए link section होता क्या है इसके बारे में समझें link section के अंतरगत हम अपने program में उपयोग होने वाले सभी जितने भी header file है header file को declare करते हैं link section से हम compiler को interaction देते हैं कि ओ system जो हमारे libraries हैं उसे उन header files को जिसे हमने link section में declare किया है ठीक है उन link section में इन सब header files के अलावा बहुत सारे header files भी होते हैं जिने हमें जरूत पढ़ने पर अपना program लेख सकते हैं अब इसका कहने का मतलब क्या है समझेगा कि जो हमारा link section होता है ठीक है link section में C को आवस्यक library file के program के साथ link किया जाता है ताकि जो हमारा library function जो है library function को program में फाएल्स में उपास्तित library की जो function होगी library function को program में use कर सकते हैं और इस section के pre-procedure जो है हम लोग इसको किससे प्रयोग скорते हैं हैंच इनक्लिउट से प्रयोग करते हैं किसका है लिखेंगे और इसका यूज करेंगे इंक्लिऊड चैके यह हमारा होता है Link section के अंदर हमने program में उप्योग होने माले सभी header files को declare करते हैं जितने भी हमारे header files होते हैं उनको करने के लिए हैज इंक्लूड का यूज करते हैं तो यह पहले से डिफाइन रहते हैं इसमें ज़्यादे सोचने के जुरूत नहीं है यही हमारा लिंक section के अंतरगत में आता है तो यहाँ पर example में देख भी सकते हैं hash include. यहाँ पर studio.h लगता है फिर conmue लगता है string लगता है math.h लगता है तो यह चार example है आपके तेकिन सबसे पहले hash include यह सारे declare रहते हैं पहले से ही ठीक है अगर आप कभी भी सी program लिखेंगे तो यह पहले से declare रहते हैं इस बात को ध्यान में रखते हुए चलेंगे यह आगे आपको काम आने वाले हैं जब आप program करेंगे आगे हम लोग बात करेंगे तीसरा definition section इस section में C language के हमने जितने भी symbolic constant पढ़ते हैं या उप्योग करते हैं वू सारी चीजे में involved होती है इसमें हम किसी भी डिफिनेशन या किसी भी section में इसलिए यूज करते हैं क्योंकि हम लोग को जो definition sections होते हैं इसमें हमारे symbol जो आते हैं जैसे कि add defined और इसमें हम लोग को define करने होते है अपनी data को । कि इसमें हम लोग को कि जैसे अगर है तो 100 यहां पर लिखेंगे अगर यहां पर हम लोग को दूसरी जैसे की टोटल एमाउंट जोड़ने है तो टोटल में हम लोग हैश्टेक लेखाएंगे और यहां पर डिफाइन करेंगे की टोटल कितने की है 50 की है या फिर 100 की है या 500 की है तो यह सारी चीज़े यूज करने के लिए हम लोग definition sections का यूज करते हैं जहां पर जितने भी हमारे symbolic constant आते हैं उन सभी का यूज करते हैं तो गाइज अगला है जो हमारा वो चौथा है जिसमें हम लोग global declaration sections के बारे में समझेंगे अब यहां पर ध्यान में रखीगा जो ग्लोवल declaration section है इसके बारे में हमने बताया भी आपको सुरू में ही थोड़ा सा बताया था हीट दिया था लेकिन सारी declaration section यहां पर दिया गया है देखिए यहां पर लिखा गया क्या कि global declaration section के अंदर हम ऐसे variables को declare करते हैं जिनको हम अपने प्रोग्राम को कहीं भी उपयोग करना चाहते हैं यहनि कहीं यदि अगर हम लोग global declaration की बात करें तो इसको हम लोग function के अंदर बाहर दुनों हम यूज करते हैं इसी लिए यहां पर लिखा भी गया है कि global declaration sections के अंदर हम ऐसे वरिवल्स को declare करते हैं जिनको हम कहीं भी उपयोग कर सकते हैं बाहर भी और अंदर भी ऐसे variables को ही global variables कहते हैं और इन variables को हम किसी भी function में कहीं पे भी यूपयोग कर सकते हैं जो हमने बताए वही बात यहां पे लिखी है ध्यान से समझेगा अब इसको program में आपको बताएंगे कि कैसे global declaration sections में हम ऐसे function को भी declare करते हैं जिनको हम अपने program में कहीं भी अब ध्यान से इस example को देखेंगे सभी लोग और समझेंगे यहां पे integer type का यहां पे variables दिये गए हैं जहां पे area को defined किया गया है और यहां पे x द्वारा यह देखें यहां पे global function है यहां पे global variables है जहां पे integer type में end दिया गया है और यहां पे अब यह बात समझने की जाए कि जो हमारा global variable है या global function जो है global variables जो भी हमने बात किया अब इसके कह रहा है कि हम लोग जो global variables है इसको हम लोग दोनों जहां declare कर सकते हैं function के बाहर भी और function के अंदर भी इस बात को यहां पर समझेंगे कि हम लोग जो global variables है इसको function के बाहर यानि हम कि यहां पे भी यूज कर सकते हैं और इसको अंदर भी यूज कर सकते हैं लेकिन जो local variable होता है ठीक है local variables की अगर हम लोग बात करें तो यह केवल function के अंदर यूज होता है कहां होता है function के अंदर यूज होता है क्या local variable लेकिन इसलिए यहां पे हम लोग इसको नहीं पढ़ रह कि इसको कहीं पर भी use कर सकते हैं function के बाहर और अंदर तो यहीं आपका बाहर योज होगा और यहीं आपका अंदर योज होगा ठीक है तो आप समझगे कि function कहां पर होता है यहां पर आपका function होता है जहां पर main लिखा तो यह आपका main function हो गया ठीक है तो यहीं से आप लोग declare कर सकते हैं कि अब यह global variables जो है वो अंदर और बाहर दोनों जहां यूज होता है अब अभी आपने main function पढ़ा तो main function के बारे में थोड़ा सच समझते हैं क्योंकि main function जो है वो एक section है और उसमें important भी है इसलिए c language में जब भी हम कोई program बनाते हैं तो उस program में एक main function होता है अब कहा होता है हमने बता है उसमें लिखा था न वाइड मैन लिखा था और ऐसे बना था हमने बताए कि इस function के बाहर भी global होता है declare कर सकते है और अंदर भी कर सकते है तो यह जो वाइड मैन function जो है इसी की बात कर रहा ही है तो द्यान से समझेगा कि C program में जब भी हम कोई program बनाते हैं तो उस program में main function होता है main function यहाँ पर लिखा है main function होता ही है इसका कहने का मतलब है कि आप C program जब भी बनाएंगे कोई भी C program बनाएंगे तो वो main function होगा ही होगा ठीक यह भी बात यहाँ पर रखेंगे याद कि जो function है main function जो हटेगा नहीं कोई भी प्रोग्राम बने इसका योज जरूर करेंगे तो ये भी अपने दिमाग में बैठाते चलेंगे में फंक्शन करली ब्रेकेट से स्टार्ट होता है और करली ब्रेकेट से ही खतम होता है यानि में फंक्शन में हम इन करली ब्रेकेट के अंदर ही उप्योग मतलब अंदर ही अपना statement लिखते हैं अब कहने का मतलब क्या था समझे अब यह अपने example में देखा कि जो हमारा main function होता है उसमें हम लोग अपना global variables जो था उसको बाहर declare किया हमने अंदर भी declare कर सकते हैं दोनों जहां ऐसा वो अपनी छमता देता है कि दोनों जहां declare अपनी कर सकते हैं अब जो भी हम लोग को वहाँ पे लिखने होते हैं कोई भी program लिखने होते हैं ठीक है जो भी statement हम लोग को लिखने होते हैं यह important point है जो भी हम लोग को statement लिखने होते हैं ओ statement हम लोग function के क्या लिखते हैं अंदर declare करते हैं जब हम लोग function के अंदर declare करेंगे तब हमारा जो है program run करेगा, compiler होगा, तब हम लोग को output मिलता है main function के अंदर हम जो code लिखते हैं, वो दो part में होते हैं, declaration part और दूसरा execute part अब यहाँ पर declaration part में हम ऐसे variables को declare करते हैं, जिनका उपयोग हम लोग execution part में करना होता है कहने का मतलब है, कि जो main function होता है, main function के अंदर हम लोग code लिखते हैं, हमने बताए कि main function जो है, जहां से हमारा wide menu start हुआ, उसके अंदर हम अपना statement लिखेंगे अब ऐसी statement यहाँ पर declare करना, दो type की यहाँ पर declare होते हैं, पहला तो declaration part और एक थे education part अब यह क्या होते हैं, कि declaration part में हम variables को declare करते हैं, किसको करते हैं, variables को declare करते हैं, और जिनका उप्योग हमें execution part में करना होता है अब इसको कैसे, आईए example में समझते हैं, अब ध्यान से देखिएगा, पूरे चीज़े यहाँ पर हटा दी गई है, function से यहाँ पर लिखा गया है अब यहाँ पर हमारे एक function है, function के अंदर में हमने declared किया है, integer type का number, n is equal to 50 अब integer type में हम लोग का आता है, 1 से लेके 99, इस type के number जो है, 1, 3, 5, जो भी number होते हैं, यह number हमारे integer type का आते हैं तीन चीज़े होती है, हम तीनों के बारे हम बताएंगे, लेकिन अभी हम सिर्फ आपको बता रहे हैं कि यह integer, int इसको shortcut में लिखते हैं, integer n is equal to 15 लिया गया है, तो अब यह जो हमारा statement लिखा रहा है, वो function के अंदर लिखा रहा है तो सबसे पहले की declaration part में हम लोग declare करते हैं कि n का जो value है, वो हमने integer type का लिया हुआ है, जिसमें की declaration part में आ गया अब देखे, execution part में क्या होता है, कि इसमें हम लोग को run कराने होते हैं, और देखने होते हैं कि हमारा जो print करना है, वो क्या करना है तो यहाँ पर n is equal to percentage d और यहाँ पर हमारा n का जो value है, ठीके, तो यह हमारा print करेगा, return होगा, इसके बाद यहाँ पर curly wickets आएगा तो यह होता है हमारा declaration part और यह होता है हमारा execution part, समझ रहे हैं, कहने का मतलब है कि जब भी आप कभी print के अंतर में कोई भी आपका statement लिखा है, print लिखा है तो execution part होता है और कोई भी यहाँ पर number दिया रहता है, int वाला, int यान इसकोल टू 15, कुछ भी integer, float type का, character type का, कुछ भी दे सकता है तो उसमें हम लोग होता है declaration part, अब एक जूद चीज है और बता दे, जब हम लोग integer होता है, तो integer में हम में बता है, 1, 2, 3, 4, 5, इस तरह के number हम लोग ले सकते हैं, यानि कर सकते हैं, 1, 2, 99, ठीक है, 100, इस तरह के number जो है, वो हमारा integer type के value में लिखेते हैं दूसरा हमारा आता है, यहाँ पर क्योंकि declaration part होता है, तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि integer लेंगे, यहाँ पर हम float भी ले सकते हैं अब float में देखिए कौन-कौन से आते हैं, तो float में कैसे number आएंगे, float में number आते हैं, 1, 5, 3, 5, ठीक है, 1, 6, या 1, 1, 6, यानि कह सकते हैं, जो दसमलो वाले number लिखे रहते हैं, वो हमारा float में आते हैं तीसरा हमारा आता है character, इसको C-A-R से लिखते हैं, जब program में यहाँ पर लिखेंगे, तो C-A-R लिखेंगे, इसको जब हम लोग character को define करते हैं, declare करते हैं, declaration पार्ट में, तो character में हम लोग लेते हैं, A, B, C, इसमाल में A, B, C, इस तरह के A to Z जो भी लेना हो, वो हम लोग ले तो character में आपने समझ लिया, float में समझ लिया, integer, तो यह तीन type थे mean, जो आपको अभी C program में यूज करने हैं, तो आप लोग समझ गए कि declaration part और education part क्या होते हैं, एक बार फीर से बता दे रहें, कोई student यहाँ पर नहीं समझ पाया होगा, तो ध्यार में रखेगा कि जो print है, इस जो है declare कराने है, ठीक है, तो integer है, float है, या फिर character है, किस type के है, वो declaration part हो जाता है, और education part में हमारा print होता है, कि हम लोग को क्या print कराने है, तो गई यहाँ पर आपने समझ लिया होगा कि main function, जो main function section होता है, basically इसका योज जो है, किस तरह से होता है, main function के अंतरगत में हम लोग दो चीज़े declaration करते हैं, क्या-क्या, एक तो आपका declaration part और दूसरा हमारा education part, अब declaration part में हम लोग integer, float और character type के चीज़े ले सकते हैं, और education part में हम लोग print करा सकते हैं, तो यह दो चीज़े याद रखेगा, अगला जो है हमारा user defined function है, जिसको हम लोग सब program sections भी बोलते हैं, यह जो है program का last होता है, ठीक है, इस section के अंदर user defined function को declare करते हैं, यह जो c programming होता है, अंतिम sections होते हैं, ठीक है, जब हम लोग main function जो होता है, जो हमने main function पढ़ा अभी, just पाचवा में main function की, जैसे ही definition समाप्त होती है, उसके बाद user defined, यानि यह जो हमारा user defined function होता है, या सब program function होता है, यह लिखी जाती है, ठीक है, और यह हम तिम sections होते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा गया है int, फिर यहाँ पे sum में दिया गया है, int x, int y, अब यहाँ पे हम लोग user defined में, जैसे कि हम है या आप है, यहाँ पे define करने होते हैं, जैसे कि यदि अगर आपको sum define करना है, जोड, मतल यहाँ पे आपको जोड करना है, तो यहाँ पे हम लोग देंगे, int x, int y, तो sum क्या होता है, sum होता है a plus b, तो हम लोग इसको x, y दिये, तो return में हमारा क्या जाएगा, x plus y, क्योंकि हमने x plus y दिया था, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, x plus y हो जाएगा, ठीक है, यह ची अब हम लोग एक सिंपल सी प्रोग्रामिंग को फाइंड आउट करेंगे एरिया आप सर्कल्स अभी जितना आपने छे टॉपिक पढ़ा या अभी कर सकते हैं सी प्रोग्रामिंग का जो बेसिक चीजे कंसेप्ट की वो सारे चीजे कानी चोड़ अब एक पेज में देखेंगे चले एक एक करके फिर से समझते हैं तो सबसे पहले जो डिफाइन किया था हमने बताये थे उसमें कि कमेंट जो लिखा रहेगा वो कमपाइलर यहां पे सो नहीं कराएगा तो आपका यहां पांच तक जो दीख रहा है यह आपका कभी भी जब आप प्रोग्राम को रन कराए तो सो नहीं कराएगा तो यह आपका पहला सेक्शन था दूसरा सेक्शन में हमने हैच इंक्लूड का बात किया था जो आपके लिंक सेक्शन के नाम से जानते हैं ठीक है तो आपका डाकुमेंट जो डाकुमेंट सेक्शन था उसमें आपने यहां पे देखा कि कमेंट को हमार सो नहीं कराएगा इसलिए इस रंग में आपको दिया गया है तो ये तो आपका एक हो गया sections दूसरा section में आपने पढ़ा कि जो हमको hatch include इसमें use करना होता है link section में ठीक है studio.s लगाने होते हैं ये हमारा declare पहले से लाता है definition section में यहाँ पर define करना होता है ठीक है कि किस type के आपको result देने हैं कुछ भी यहाँ पर define करेंगे float अब यहाँ पर अगला जो था global decreations तो यहाँ पर global decreations में हमने दो चीजे बताए कि यह तो आप function के अंदर और function के बाहर दोनों जहां decreate कर सकते हैं इसमें हमने integer type के value से बताया था इसमें float character कोई भी आपका मन जो डालना चाहें डाल सकते हैं यहाँ पर type का दिया है तो आप जो डालना चाहें डाल सकते हैं ठीक है next day हम लोग जब hello कैसे लिखते हैं वो सीखेंगे तब आपको समझ में जाएगा बस आपको जो चीज़ अभी पूरे चीज़े पढ़े थे वो प्रोग्राम में देख लिज़ेगे कैसे कैसे involve होकर यह प्रोग्राम बना है अब यहाँ पर अगला जो था वह है हमारा की main function section function function section था यानि main function था function था यहाँ पर function का यहाँ पर हमारा data है integer type का float type का या फिर character type का तो यहाँ पर हमारा declare होता है जिसमें हमने बताया थे कि दो पार्ट इसमें involved है क्या-क्या पहला तो आपका declaration part हो गया दूसरा हो गया execution part अब declaration part में हमने क्या कहा कि इसमें आपको define करना पड़ेगा कि आप कि इस type के data को ले रहे है integer type के data को ले रहे है या float type के data को ले रहे है या character type के data को ले रहे है और execution part में कि आपको print कराना होता है कि आप क्या print कराना है तो हमको radius यह साब circle करना है, addition करना है, क्या करना है, तो ओ चीजे हमारा print में involved हो जाएगा, तो दो चीजे यहाँ पर आपका main function section के अंतरगत में दो चीजे declared हो गई, अब यहाँ पर हमारा scan up आता है, area आती है, फिर print up आता है, तो यह सारी चीजे हमने declared कर दी, last में हमारा आता है user define function, यह define function जो है, वो last होता है, तो यह सारी चीजे हमने बता दिये, आपके 6 जो चीजे थी, इसके बाद यह program बनके तयार होता है, कुछ इस तरह से यह program लिखा जाएगा, कैसे कैसे define होगा, यह सारी चीजे हमने बता दिये, तो बस आज के लिए इतना ही, मेरा परियास कैसा आप के लिए जाए हिंदे